चलिए हम लोग आज बात करने वाले हैं किसकी, संचार व्यवस्था। मतलब ये है कि आपका लास्ट टॉपिक है ये, मतलब इसके बाद क्वेश्चन बैंक के अंदर कुछ नहीं बचा। तो अभी तक आप लोग यदि लगता है कोई टॉपिक आपको नहीं मिला है तो वो होगा, आप खोजिएगा उसको, कहीं ना कहीं मिलेगा। हर एक चैप्टर का Objective, शॉर्ट, लॉन्ग सब डाला हुआ है। चलिए शुरू करते हैं। और नॉर्मली इस चैप्टर से क्वेश्चंस नहीं के बराबर पूछे जाते हैं, खासकर फाइव मार्क्स के अंदर। तो आप इसको यदि स्किप भी करना चाहो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। चलिए पहला क्वेश्चन कह रहा है डिस्क्राइब एम्पलीट्यूड, आयाम मॉड्यूलेशन और आवृत्ति मॉड्यूलेशन की व्याख्या करें और प्रेसी एंटीना की ऊंचाई के लिए व्यंजक प्राप्त करें। मतलब आयाम मॉड्यूलेशन और आवृत्ति मॉड्यूलेशन क्या होता है ये बताइए, और जो हमारा एंटीना है जो कहाँ तक उसको रेंज मिल दे सकता है उसका क्या बताना, उसकी व्यंजक प्राप्त करना है। ठीक है, चलिए पहली बात है हमारा आयाम मॉड्यूलेशन। देखिए एकदम इजी है, ऑलरेडी टू मार्क्स के अंदर आपको आवृत्ति मॉड्यूलेशन पूछे हुए हैं। तो आयाम मॉड्यूलेशन और आवृत्ति मॉड्यूलेशन में सिर्फ अंतर ये है कि जब कोई हमारा मॉडलक तरंग है, ठीक है, जो हमारा मैसेज है, ओके, वो उसको जब वाहक तरंग जो इसको लेके जाएगा, जैसे आपको एक जगह से दूसरे जगह जाना होता है तो क्या करते हैं, कोई वाहक की जरूरत होती है जो आपको लेके जाए, जैसे बस, ट्रक। तो आप एक मैसेज हो जो कहीं जा रहे हो कुछ मैं किसी को पहुंचाने के लिए या कुछ बताने के लिए, तो आपको कौन लेके जाएगा, एक वाहक तरंग, मतलब एक वाहन लेके जाएगा। तो दोनों के अध्यारोपण के कारण, ठीक है, किसके कारण, अध्यारोपण के कारण एक नया वेव बना। तो इसमें क्या होता है, इसका एम्पलीट्यूड जो होता है, आयाम, वो बदलते रहता है समय के रिस्पेक्ट में, टाइम के रिस्पेक्ट में चेंज होते रहता है। तो ऐसे को हम लोग क्या बोलते हैं, मॉड्यूलेशन को क्या बोलते हैं, आयाम मॉड्यूलेशन। तो ऐसे ही लिखा हुआ है इसमें भी, एकदम आराम से देखेंगे, एकदम इजी है। अरे हम्म इसमें मॉडलक तरंगों को वाहक तरंगों के साथ इस प्रकार अध्यारोपित किया जाता है, मॉडलक तरंग और वाहक तरंग इस प्रकार अध्यारोपित किया जाता है कि परिणामी मॉडलित तरंग का की आयाम मॉडलक तरंग के तत्कालिक मॉडलक तरंग के तत्कालिक मान के साथ बदलती रहती है। तो कौन बदलते रहता है, इसका आयाम, आयाम बदलते रहेगा, ठीक है। तो उसको क्या बोलेंगे, आयाम मॉड्यूलेशन। इस केस में हमारा क्या होती है, आवृत्ति नहीं बदलती है, आवृत्ति क्या रहती है, सेम रहती है, तो इसे आयाम मॉड्यूलेशन कहा जाता है। इसका उपयोग अनेक स्थानों पर होता है, जैसे दूरसंचार या रेडियो प्रसारण में, ठीक है, करते हैं यूज, इजी है, ध्यान में रखेंगे।
वही कहानी आवृत्ति मॉड्यूलेशन के भी अंदर है हमारा। ओके, इसके अंदर क्या होता है कि इसमें हमारी जो आयाम है वो नहीं बदलती है, ओके, लेकिन बदलता कौन है, इसकी आवृत्ति बदलती रहती है। दिख रहा है, वाहक तरंग के रिस्पेक्ट में इसकी आवृत्ति बदले। तो क्या सकते हैं, इसमें मॉडलक तरंगों के वाहक तरंगों के साथ इस प्रकार अध्यारोपित किया जाता है कि परिणामी मॉडलित तरंग की आवृत्ति मॉडलक तरंग के तात्कालिक मान के साथ बदलते रहती है। तो इसे क्या कहते हैं, आवृत्ति मॉडलन कहते हैं। मतलब आवृत्ति बदली तो आवृत्ति मॉडलन, और उसका आयाम बदला तो आयाम मॉडलन। ठीक है, इसका अनेक स्थान पर यूज होता है, जैसे दूरसंचार, रेडियो प्रसार, दोनों में सेम ही कहानी, ब्रॉडकास्टिंग वगैरह सब में यूज होता है। चलिए जो भी है, तो इजी है याद रखने के लिए। सिंपल सा क्या रखना है, आयाम मॉडलन का मतलब क्या होता है, उसका आयाम जो होगा वो बदलेगा। आवृत्ति मॉडलन का मतलब उसकी आवृत्ति बदलेगी, ठीक है, समय के साथ। इतना भी लिख दो एकदम एक लाइन वाली कहानी तो भी चलेगा। नेक्स्ट, अब ये हमको रेंज निकालना है कहाँ तक उस पहुंचाएगा। तो ये फिगर आप देख पा रहे हो, देखिए हो सकता है कि आपको जो यहाँ पे डी लिखा हुआ है, आपको सर पढ़ाए होंगे तो यहाँ डी लिखे होंगे, ठीक है, या आप जिस बुक को फॉलो कर रहे हो इस डी की जगह पे यहाँ पे वो डी लिखा हुआ हो, तो दोनों सेम ही रिजल्ट देता है, सेम ही कहानी है, सिर्फ भावनाओं को समझना है, ठीक है। तो वो हम ये नहीं कह रहे कि वो गलत है, वो भी सही है, ये भी सही है। चलिए शुरू करते हैं, एकदम आसान सा है, इससे आसान कुछ होता नहीं है डेरिवेशन के नाम पे। तो सबसे पहले कुछ चीज़ों को मान लिए कि मान लीजिए रेंज जो हमारा है एंटीना से कितने दूरी पे, ये हमारा डी क्या है, रेंज है इसका, इसको लिख सकते हैं एस पी और टी पी, एस पी या इसको टी पी, ओके। दूसरा एच क्या है, प्रेसी एंटीना की ऊंचाई, यहां से यहां तक की ऊंचाई को क्या बोल दिए, एच, ठीक है। आर क्या है, पृथ्वी की त्रिज्या, मतलब ये चाहे बोलो ये चाहे ये बोलो, ये सब क्या है, पृथ्वी की त्रिज्या, ये हमारा क्या है, पृथ्वी है, ओके। चलिए साफ किया जाए इसको। अब आते हैं समकोण त्रिभुज क्यू पी एस के अंदर। क्यू कहाँ है, क्यू यहाँ, क्यू पी एस, समकोण जैसा दिख तो नहीं रहा है, नहीं दिख रहा है, तो ये कौन सा पृथ्वी के जैसा एस से यहाँ पृथ्वी जैसा दिख रहा है। फिर आपको देखने से कहीं लगता है कि पृथ्वी गोल है, नहीं ना लगता है, तो ये बहुत बड़ा है ना, तो गोल दिखता हमको नहीं दिखता, तो ये एंटीना को कहाँ से दिखेगा। तो ये मान के चलिए एकदम ऐसा है, ठीक है, इतना कम गोला दिख रहा है इस एंटीना के रिस्पेक्ट में कि हम इसको तो 90 बोल सकते हैं ना। तो सेम कहानी है, प्रैक्टिकल में आएंगे तो ये हमारा 90 कहलाएगा, ओके। तो इसको हम लिख सकते हैं ये वाला एंगल क्या बन जाएगा 90 का। ओके, यदि ये 90 है तो ये हमारा एच कहला जाएगा और ये हमारा मान लो बी कहला गया और ये हमारा क्या कहला गया पी। अब पाइथागोरस थ्योरम जानते हैं आप लोग, उसके हिसाब से क्या लिख सकते हैं, एस क्यू का, एस क्यू का square is equals to S P का स्क्वायर, एस पी का स्क्वायर प्लस पी क्यू का स्क्वायर, ऐसे लिखा जा सकता है। तो लिख सकते हैं एस क्यू का स्क्वायर एस पी का स्क्वायर प्लस पी क्यू का स्क्वायर। एस क्यू क्या है हमारे पास, एस से क्यू, ये एस क्यू, ये तो हमको पता नहीं, निकालना है। उसके बाद क्या हमारा एस पी, एस से पी तक का डिस्टेंस डी है, ओके डी, और पी क्यू, पी से क्यू तक का डिस्टेंस हमारा क्या है, एच है, लिख दिए, भावनाएं खत्म। नेक्स्ट हमारा समकोण त्रिभुज, त्रिभुज Q S, O Q S के अंदर चलते हैं, ओ क्यू एस, इसके ये तो साफ साफ दिख रहा है ये 90 है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे लगाते हैं पाइथागोरस का थ्योरम, तो लिख सकते हैं ये हमारा मतलब ओ क्यू का square is equals to O S का स्क्वायर प्लस एस क्यू का स्क्वायर, लिखा जा सकता है ना, ये एच बनेगा हमारा, ठीक है। तो हम लिख सकते हैं ओ क्यू का स्क्वायर, ओ एस का स्क्वायर, एस क्यू का स्क्वायर। ओ क्यू हमारा क्या है, ओ से क्यू तक की दूरी, मतलब यहां से यहां तक का हो गया ये आर, और यहां से यहां तक हमारा हो गया एच, तो आर प्लस एच का स्क्वायर, ठीक है। ओ एस, ओ से एस की डिस्टेंस कितना है, आर है, तो आर का आर, और एस क्यू, एस क्यू तो यहाँ निकाल चुके हैं, तो इसको रख देते हैं यहाँ पे। अब डब्बा खोल देते हैं, आई प्लस ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, A square plus B square plus two A B, तो इसको यहाँ लिख दिए, सेम जैसा ये है वैसा ही इसको कुछ नहीं किए। अब यहाँ से क्या कटेगा, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर, एच स्क्वायर से एच स्क्वायर, तो यहाँ से क्या लिख सकते हैं, D square equals to two H R लिख दिए। तो डी बराबर क्या लिख सकते हैं, रूट अंडर, तो root under two H R. तो ये हमारा क्या हो गया, इसका रेंज हो गया, ठीक है। अब इंग्लिश मीडियम वाले में रेंज लिखा है, हिंदी मीडियम में ऊंचाई लिखा है, तो एच भी आप बता सकते हो क्या होगा। अब ये कितना क्षेत्र को कवर किया करेगा, तो हम लोग जानते हैं यदि हमको रेडियस पता है आर, तो हम लोग एरिया निकाल सकते हैं, क्या होता है पाई आर स्क्वायर, पाई का पाई, और रेडियस कितना हमको पता है आर स्क्वायर की वैल्यू ये हमारा है, तो two R H, two H R या आर एच, तो इसी को हमने लिख दिया। तो ये हमारा क्या हो गया, वो क्षेत्र हो गया जिसको ये कवर करेगा ये एंटीना, ठीक है। इजी है, थोड़ा सा नहीं समझ में आया, थोड़ा स्पीड है तो दोबारा से देखिए इसको।
नेक्स्ट हमारा क्या करें, आधार बैंड, बैंड की चौड़ाई और फेडिंग क्या होती है, कहानी है, याद कर लीजिएगा। आधार बैंड क्या होता है, सूचना स्रोतों से उत्पन्न मूल सूचना या संकेत या सूचना एक आवृत्ति पट्टी में निहित होती है, या आवृत्ति पट्टी आधार बैंड कहलाती है। दूसरा हमारा बैंड की चौड़ाई, सामान्यतः कोई भी संकेत एक आवृत्ति का होता है, इसमें बहुत इस, इसमें समूह उपस्थित होते हैं। उपस्थित आवृत्तियों की परास बैंड की चौड़ाई कहलाती है या आवृत्ति परास कहलाती है। इसमें समूह उपस्थित होते हैं, उपस्थित आवृत्तियों की परास बैंड की क्या कहलाती है, चौड़ाई कहलाती है। और तीसरा हमारा फेडिंग क्या होता है, प्राप्त स्थान पर संकेत की समय के साथ रिसीव के, रिसीवर के स्थान, आवृत्ति, समय आदि पर निर्भर संकेत शक्ति की धरता, धरता क्या होता है, चलो धरता फेडिंग कहलाती है। मतलब ये सिंपल सा समझ लीजिए, फेडिंग का मतलब होता है कि आप जो भी सिग्नल भेज रहे हैं, ठीक है, उसमें कुछ तो प्रॉब्लम आएगा, कहाँ जहाँ पहुँच रहा है। जैसे मान लीजिए आपका कहीं पे वाईफाई लगा हो, उसे जितनी दूर जाते हैं, ठीक है, तो उसको और भी सिग्नल होते हैं, क्या करते हैं, डिस्टर्ब करते हैं, तो उसी डिस्टर्बेंस को क्या कहा जाता है, फेडिंग कहा जाता है। फ्रीक्वेंसी जितनी हाई होगी उसकी फेडिंग उतनी ज़्यादा होती है, ठीक है। तो याद करने की कहानी है, याद रखेंगे थोड़ा थोड़ा सा। नेक्स्ट हमारा क्या कह रहा है, किसी आयाम मॉडलित तरंग की अधिकतम आयाम 10 वोल्ट, न्यूनतम आयाम 2 वोल्ट पाया जाता है। मॉडुलर सूचकांक म्यू का मान निश्चित कीजिए। तो म्यू का फॉर्मूला हम लोग जानते हैं, म्यू इक्वल्स टू, चलिए हमको पहले दे के रखा है ए मैक्स की वैल्यू कितना, 10 वोल्ट, ए मिन की वैल्यू दे के रखा है 2 वोल्ट। म्यू इक्वल्स टू हम लोग क्या जानते हैं, A max minus A mean divided by A max plus A mean. तो हमारा ए मैक्स की वैल्यू कितनी है, 10 minus two divided by ten plus two, ये हो गया हमारा एट बाई ट्वेल्व, इसको लिख सकते हैं टू बाई थ्री। कितना इजी। तो इसको याद रखना है अपने को कि फॉर्मूला तो याद रखना ही है। नेक्स्ट, संचार प्रणाली में संचरण के लिए प्रयुक्त तीन विभिन्न विधाओं का उल्लेख कीजिए। ऑलरेडी हम लोग इसकी बात कर चुके हैं, भू तरंगे, व्योम तरंगे और अंतरिक्ष तरंगों संचारण में, ठीक है। ऑलरेडी टू मार्क्स के अंदर हम तीनों की चर्चा की है, तो एज it is जैसे टू मार्क्स में था सेम आपका सब कुछ वैसे ही है। ऑलरेडी टू मार्क्स में तो 2016 में पूछा और टेन में भी पूछे हुए हैं, और वहाँ ये भी बताए थे इसको आकाशीय तरंगे नहीं कहते, अंतरिक्ष तरंगे कहते हैं। ओके, सेम एज इट इज जैसा वहां था, यहाँ लिखा है ना आकाश तरंगे, आपके क्वेश्चन बैंक में देकर रखा है, जबकि बुक क्या लिखता है उसको अंतरिक्ष तरंगे, और स्पेस वेव का हिंदी में सोचोगे भी तो भी उसको अंतरिक्ष तरंगे ही कहेंगे। अब व्योम तरंगों को आकाश तरंगे कहते हैं, स्काई वेव। अब संचार के साधनों का संक्षिप्त विवरण दीजिए या परिचय दे, पूरी कहानी है इसमें हम क्या समझाएंगे। ऑलरेडी आपको इसके बारे में लिखने के बोला जाए थोड़ा सा दिमाग लगाओगे 10-20 लाइन आराम से लिख सकते हैं, तो खुद भी पढ़ सकते हैं क्या क्या है। अब what do you mean by analogue एवं डिजिटल संकेतों से आप क्या समझते हैं, आयाम मॉड्यूलेशन क्या है समझाएं। तो आयाम मॉड्यूलेशन तो ऑलरेडी चर्चा कर चुके हैं और 2 मार्क्स के अंदर इन दोनों की भी चर्चा की जा चुकी है। देखिए 2002 के अंदर, 2011 में ये क्वेश्चन आपको पूछा एनालॉग और डिजिटल सिग्नल से आप क्या समझते हैं, और 18 में भी आपसे पूछा जा चुका है एनालॉग सिग्नल से क्या समझते हैं। सेम कहानी जो वहाँ थी वही यहाँ है, कोई अंतर नहीं है। इसकी चर्चा हम लोग पहले ऑलरेडी कर चुके हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। छोटा सा वीडियो है, इच्छा हो तो अब यहाँ तक पहुँच गए तो देख ही चुके हैं, तब तो यहाँ तक पहुँचे। तो आपके सारे क्वेश्चन बैंक कंप्लीट, एक्सपेक्ट करते हैं कि आप पढ़ाई भी जम के कर रहे होगे और रिजल्ट भी लाओगे। Thank you.